नमन् गणाधिपं गुहं विनायकं गुरुं स्मरन् सुरं सुशान्तदेहिनं त्रिलोकभास्वरीं त्रिकालदर्शिकां नमामि तां परां पृथुस्वरूपिकाम्। व्यास जी के बहुत सारे शिष्य थे। असित, देवल, वैशंपायन, जैमिनी और सुमंतु जैसे सारे तपोधन, सारे महात्मा। जब व्यास जी अपने पुत्र को खोजने निकले तो उनके शिष्य भी उनसे आज्ञा लेकर इधर उधर चले गए थे। व्यास जी जब हिमालय से लौटे तो आश्रम में कोई नहीं था। पुत्र वियोग की पीड़ा और अकेलापन से वे बहुत दुखी हो गए। उनको अपनी माता याद आई, सत्यवती। आश्रम छोड़कर व्यास जी अपने जन्म स्थान की ओर निकले। उस द्वीप में जाकर जहां व्यास जी का जन्म हुआ था, वे अपने मां को ढूंढने लगे। सत्यवती निषाद कुल की थी। द्वीप के निषादों ने व्यास जी को बताया कि सत्यवती राजा शंतनु की महारानी बन गई है। निषाद राजा ने हाथ जोड़कर व्यास जी से कहा कि हम धन्य हो गए, आप यहां पधारे हैं, ये पूरा राज्य आपके अधीन है, आप जो चाहे यहां कर सकते हैं। व्यास जी वहां सरस्वती नदी के तट पर अपना आश्रम बनाकर रहने लगे और तपस्या करने लगे। राजा शंतनु और सत्यवती दंपति को दो पुत्र हुए, चित्रांगद और विचित्रवीर्य। दोनों ही सारे क्षत्रिय गुणों से युक्त, बलवान और शूर। राजा शंतनु के पहले भी गंगा जी में एक पुत्र उत्पन्न हुआ था, भीष्म, महाभारत के प्रसिद्ध भीष्म पितामह। शंतनु का देहांत होने पर भीष्म ने अपने भाई चित्रांगद का राज्याभिषेक कराया। ज्येष्ठ पुत्र होने पर भी भीष्म स्वयं राजा नहीं बने, इसलिए वे देवव्रत नाम से प्रसिद्ध हो गए। एक बार चित्रांगद अपनी सेना के साथ शिकार के लिए जंगल गए। चित्रांगद नामक एक गंधर्व भी था, वो आकाश मार्ग से जा रहा था। राजा चित्रांगद को देखकर गंधर्व चित्रांगद भूमि में उतर आया।
गंधर्व चित्रांगद को अच्छा नहीं लगा कि और कोई उनका ही नाम लेकर घूम रहा है। गंधर्व ने राजा को युद्ध के लिए ललकारा। दोनों के बीच तीन साल तक युद्ध चला। राजा चित्रांगद उस युद्ध में मारा गया। दुखार्थ भीष्म ने अपने छोटे भाई का मरण संस्कार किया। विचित्र वीर्य बने राजा उसके बाद। बहुत छोटे थे विचित्र वीर्य। वे युवा बने तो भीष्म उनके लिए वधू ढूँढने लगे। काशी नरेश की तीन कन्याएँ थी, बहुत ही सुंदर और शुभ लक्षणों से युक्त, अंबा, अंबिका और अंबालिका। उनके लिए काशी नरेश ने स्वयंवर का आयोजन किया था। जब स्वयंवर का कार्यक्रम चल रहा था तो भीष्म जी वहाँ पहुँचे और तीनों कन्याओं का अपहरण किए। सवाल उठता है कि भीष्म जैसे धर्मात्मा, धर्मिष्ठ और धर्म के वक्ता द्वारा कन्याओं का अपहरण, इनको फिर धर्मात्मा कैसे माने, धर्मनिष्ठ कैसे माने, धर्मिष्ठ कैसे माने? श्री जगदम्बायै नमः।